नमस्कार दोस्तों Welcome to Agree Paradise तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे इनीमन हस्वेंडरी के बारे में पस्पालन के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं तो यह BCAZ वालों के लिए तो महत्पूर्ण है ही साथ में जो लोग MSC इंटरेंस एक्जाम के तयारी कर रहे हैं तो साथ ही साथ इसमें जो इंपोर्टेंट कोशन बनते हैं उनका भी मैं डिसकस करता हूँ चलता हूँ तो पिछले लेक्चर में हम लोगों ने कुछ चीजे यहां तक पढ़ लिया थी ठीक है क्या पढ़ लिया था टेक्सों नॉमिंग आरेंजमेंट पढ़ लिया था बह क्मेंर endeavors अर क्लास क्या है यहां जानवरों का एड सब्सक्राइब्लकन होने चाहिए तब ही रखा जाएगागा इसके बारे में मनें पहुत डीडिखल में एच्छी तरीके से वीडियो में बता है तो वीडिए उस वीडियो जो उड़ लेते हैं। उनके बारे में हम लोग बात करेंगे ठीक है जिसके सब के बात के बात करें तो ये ठेघिया हyorsunु ए और अंगू लाटा यहीं को उपने हैं इसलिए और पढने हैं सबसे पहले हम लोगे को पढ़ना ऐ दूसरा हमको पढ़ना फीक हैं सबसे ज्यादा महात्पूर्ण है यह क्यों महात्पूर्ण और इस इसी में गाय भहाँश बकरी इसी में आते हैं तो इसी में जीक्पं लिखे कर बच Apache से लिसी से हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं तो अगर आपसे कभी ब्योग कोई पूंचता है तो और येज़ा चिशी सीनता है और जैसा कि पूछले वीडियो में मैंने बताया था कि genus और species मिलकर ही scientific name बनाते हैं ठीक है तो अगर गोड़े का scientific name कोई पूँचता है तो आप बताएंगे Equus Cabalus और गधे का अगर कोई पूँच लेता है तो Equus Acinus बताएंगे ठीक है यहां तक चीज तो समझ में आ गई होगी उसके बाद में सबसे महत पूँट जो चीज होती कोउशन पूँचा जाता है Equus Canada में कि म्यूल क्या होता है एक यह कोशन बनता है दूसरा बन जाता है कि Janet क्या होता है तो आपको बता दे है कि मूल और Janet को समझने के लिए इस तरीके समझना पढ़ेगा. सबसे पहले हम अगर म्यूल की बाद करें तो हम यहां पे जो मेरल होगा, वो गधा ले ले लेते हैं. और इसका क्रास करा देते हैं, वो ऑड़ी होगी, वो फिमेल होगी, और यहां पे जो गधा होगा, वो क्या होगा मेल होगा जब हम इन दोनों का क्रास कराएंगे तब क्या बनेगा मियूल ठीक हमेशा याद रखना आएमपी लगा लो उसके बाद में अगर हम जैनेट की बात करें तो कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि क्योना सर ऐसा करते हैं कि हम यहां पर जो मेल हो गोडा ले ले और जो गधा है वो कैसा ले ले फीमेल ले लिए अब देखीगा अगर हम इन दोनों का क्रास कराते हैं तो क्या बनेगा जैनेट बनेगा तो याद रखना ठीक है अगर आप आप से जनरली कोई examiner या कोई भी पूश लेता है कि म्यूल क्या है तो म्यूल को तो ऐसे तो हम लोग बोलते हैं खचर पता ही होगा इसको खचर कहा जाता है और इसके अंदर क्योंकि घोड़ा यो गध्धे का दोनों का क्रास करके बनाया जाता तो इसके अंदर बहुत जाद सब्सक्राइब करें अगर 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 आप अगर उन फचिशबर आप उन्हें पूछ लता अगर हम Arteodactyla की बात करें तो यहां पर हम लोगों को तीन सब और पढ़ने हैं अगर कोई भी पूछ लेता है तो कौन-कौन से सबसे पहले तो हम लोग पढ़ेंगे पिकोरा के बारे में ठीक है दूसरा आपका क्या हो जाएगा सुईना तीसरा आपका होगा टाइलो कोटा अगर हम पिकोरा की बात करें तो पिकोरा में आपके आते हैं भेंड बकरी गाय भाहेंस यह सब किसमें आजेंगे पिकोरा में आजेंगे सुईना में क्या पढ़ेंगे हम लोग सूवर के बारे में पढ़ेंगे टाईलों पोटा में हम लोग उमूट के बारे में पढ़ेंगे ठीक है अब देखिएगा अगर हम बात करें यहां पे सब ऑर्डर पिकोरा की तो आपको इतना तो पता ही होना चाहिए सब ऑर पिकोरा में फैमली क्या होती है चाहरे वहले होता है और तीसरा काईपगराब सीजों आपके। सब्सक्राइब करते हैं नहीं होता है दूसरे होते हैंरी मोन हमा और अगर हम बहुत स्टोर्स की बात करें तो यह होते हैं हम्पलेस देखिएगा यह जो यहां पर हम्फ होता है जो कुकत होता को हम नहीं पाया जाता तो इसको हम्पलेस करेटल जाता है इनको पहा जाता है हम प्लेस कैटल इनमें हम नहीं पाया जाता है यह जो हम होता है यह नहीं पाया जाता है तो इसको हम प्लेस कैटल बोला जाता है अगर हम बहुत इंडिकस की बात करें तो इनमें हम पाया जाता है यह देखिएगा यह जो हम है जो कुकद है वो पाया जाता है यह घर का यह मैं पाएजाते हैं है यह में पाएजाते हैं और यह हमारे भारत में इन्डिया है वोड़ेंड को बीजाते हैं जरसी में भिलाए जाता है लो वोड़ेंदेटे osoby अपर होगे तो नहीं पाया जाता है और दूसरा इंडिकस आती है जिसमें पाया जाता है- इभास भी की तो लोग ने देख लिया है दो नहीं इसब क्वेले थोड़ी सी सपेलिंग गलत है सई करने है तो याद रपना खेक है अगर हम इनकी बात करें तो इनको बाटर वफैलो कहा जाता है अच्छे कभी अच्छी तरी के समझने आएगा वाटर वफैलो क्यों कहा जाता है क्योंकि भैस के सरी पर कभी आप लोगों निकलते नह तो इसलिए आप लोगोंने देखा गए उनको कहा जाता है उनको कहा जाता है उसके बाद में करें तो इसका जो साइंस्टिपिक नेम होता वो क्या होता तो अगर आप से भेंड का कभी भी साइंस्टिपिक नेम पूचा जाता है तो वी से होता है आप इमेज में देख भी रहें हुए तो आप से कभी भी पूचे जाती है कि जो बकरी होती है उसका आप नाम बताएंस्टिपिक तो कैपरा हिरकस बताएंगे ठीक है में आगे देखते हैं आगे सबस्क्राइब करें तो इनको बोला जाता है यह सच्चेवाले किसम्ग की का सुर आप बट आया था कि उसकी पिकोडर के अंदर मैंने जैसे फैमिली बटाई थी व cruelty इसे ही सुईना के अंदर ili होगी और संकतलि सूचीह चोहता थो क्या होटा है उसको कुछ लोग बोलते बढ कने स्टीर कहीं इस पर सब्सक्राइब करें तो आपको पता ही गारी आप है scientific name बनाते हैं और एक बात जान लेजिए जो बोर्टनिकल नेम होता है वो सिर्फ पौधों में किया जाता है प्लाइट में कहा जाता है scientific name चाहिए पौधा हो या आपके जानवरों किसी कभी सब क्या बोला जाता है तो हम लोग जैसे कि पालतु वाला है अगर आपसे कभी भी पूछा जाता है कि क्या होता है अब हम लोग नेक्स्ट बात करेंगे सब और टाइलो कोड़ा इससे पहले हम लोग पिकोरा के बारे में पढ़ चुके हैं जिसमें ऊट आता है अगर हम इसकी फैंपले की बात करें तो इसका जीनस की होता है कैमलस होता है और जीनस इस्पैसीज मिलकर ही क्या साइंटिपिक नेम बनाती है उसकी जो वो साइंटिपिक नेम क्या हो जाएगा कैमलस डोरो-मड़ैयस पहरा को दिख रहा है जो हम होता समय इंगल हम और इसी को बोला जाता है इंडिया में पाया जाते हैं इसके बात में अगर हम बात करें दूसरी इसके तो इसको बोला जाता है तो इसका अगर आपसे कभी विए को पूछता है कि जो आपका विदेशी विदेशों में पाए जाते हैं इंडियम पाए नहीं जाते हैं तो इनको बोलते हैं वैक्टेरिनियस तो आसा करता हूं चीज़े आप लोगो समझ में आई होंगी अगर किसी प्रकार का किसी को डाउट होता तो कमेंट करके जरूर बता है थैंक्यू फॉर वाच्चिंग अ